हेलो फ्रेंड्स, मैं BFA से रिलेटेड दो वीडियो पहले भी डाल चुकी हूँ। आज हम बात करेंगे what is the difference between painting and applied art. आज, आज हम बात करेंगे आर्ट में रुचि रखने वाले स्टूडेंट्स के लिए, आर्ट में रुचि रखने वाले स्टूडेंट के, के सपनों को साकार करने वाला एक कोर्स। स्टूडेंट्स में बहुत सारी, बहुत सारी स्किल्स होती हैं, but due to inform, due to lack of information and confidence student वहाँ तक नहीं पहुँच पाते हैं। रीज़न, हम, हम जिस सोसाइटी से बिलोंग करते हैं, हम जहाँ रहते हैं वहाँ पे कुछ लोग ऐसे होते हैं हमें एडवाइस करने वाले जो, जो न्यू ट्रेंड के स्कोप और अपॉर्चुनिटी को नहीं समझ पाते हैं। Like fashion designing, hotel management, visual art, इन सबको नहीं समझ पाते हैं और फॉर्मल एजुकेशन को ही प्रेफर करते हैं। Like B A, B S C, B com, वो ये ही कोर्स करने के लिए हमें फोर्स करते हैं। ठीक है, what is the difference? B F A 4 year का डिग्री प्रोग्राम है, इसमें, इसमें 8 सेमेस्टर होते हैं। BFA is talent और skill based develop, development course. Bachelor of fine art has, has 2 part, painting and applied art. Painting में आप किसी भी पर्टिकुलर विजुअल को, अ, उसको कैनवास पे उतारना और उसको अट्रैक्टिव और ब्यूटीफुल बनाना होता है, जबकि, जबकि Applied Arts का उद्देश्य किसी भी विजुअल को स्पेसिफिक परफॉर्मेंस देकर अट्रैक्टिव और ब्यूटीफुल बनाना होता है। आप देख सकते हैं painting, ये painting है एंड ये विजुअल आर्ट है, इन दोनों में कितना डिफरेंस है। Painting और Applied Art दोनों अलग इंडस्ट्री है, दोनों का मार्केट में अलग स्कोप है, बट Applied Art का स्कोप कुछ ज़्यादा है painting से। ठीक है, आपको, आपको दिख रहा है कि इसमें क्या एलिजिबिलिटी है। आफ्टर 10 ये 2 इयर्स का डिप्लोमा कोर्स है और आफ्टर 12 एनी स्ट्रीम 4 इयर्स का डिग्री प्रोग्राम है। आप इसको कहीं से भी क-, BFA का कोर्स स्टेट यूनिवर्सिटी या सेंट्रल यूनिवर्सिटी या फिर किसी भी प्राइवेट इंस्टीट्यूट से BFA का कोर्स कंप्लीट कर सकते हैं। हम इसके स्कोप और career के बारे में बात करते हैं। Painting और Applied Art में, में Applied Art का ज़्यादा स्कोप है, जिसे मैं पहले भी बता चुकी हूँ। Painting में आप sketch artist, comic artist and design studio में, अ, परफॉर्मर, परफॉर्मर का वर्क कर सकते हैं, या फिर आर्ट गैलरी में फ्रीलांसर वर्क करने की भी अच्छी अपॉर्चुनिटी है। स्टूडेंट स्टूडियो में वॉल painting का भी अच्छा बेस्ट ऑप्शन है, या फिर आप एग्जीबिशन में अपनी painting को सेल कर सकते हैं। इसके अलावा भी एक ऑप्शन है कि आप आर्ट टीचर का ऑप्शन चुन सकते हैं, जहाँ पे आपको स्टूडेंट्स को आर्ट सिखाना होगा। ठीक है, आप टी-, एज अ टीचर वर्क कर सकते हैं। Applied Art में आप as a commercial artist in advertisement industry में वर्क कर सकते हैं, या फिर प्रोडक्शन हाउस आर्टिस्ट, एनिमेटर का वर्क कर सकते हैं। बट मोस्टली स्टूडेंट्स, अ, कमर्शियल आर्टिस्ट में एडवर्टाइजमेंट फील्ड में ही जाना चाहते हैं because advertisement field में ज़्यादा स्कोप है। Because किसी भी कंपनी को अपना लोगो या फिर अपना प्रोडक्ट ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाने के लिए वो Applied art के ही स्टूडेंट को प्रेफर करते हैं। Applied art में बहुत कम समय में बहुत कम समय में अपना प्रोडक्ट को अच्छा और बेहतर बनाने के प्रयास किए जाते हैं, जबकि painting में आपको फ्रीडम चाहिए होती है। जब आपको फ्रीडम मिलेगी तभी आप एक अच्छा अट्रैक्टिव painting आप किसी कैनवस पे उतार सकते हैं। painting में थोड़ा कम स्कोप है, लेकिन डिमांड बहुत ज़्यादा है। बहुत सारे ऐसे पेंटर हैं जिनकी painting आर्ट एग्जीबिशन में लाखों और करोड़ों में बिकती है। तो ये आपका डिसीजन होना चाहिए कि आप किस फील्ड में जाना चाहते हैं। आप अपना वर्क बहुत अच्छे से करेंगे तो आप किसी भी फील्ड में जाके अच्छा वर्क कर सकते हैं। Thank you for watching.